Social media पर ऑप्टिमाइजेशन करने के लिए, बोले तो सोशल मीडिया प्रेजेंस को एकदम स्ट्रॉन्ग करने के लिए, सोशल मीडिया पर तांडव मचाने के लिए आपको रोज़ कुछ ना कुछ बढ़िया पोस्ट करना चाहिए, ऐसा कहा जाता है। बड़े बड़े गुरु आपसे कहते हैं आपको सोशल मीडिया पर अपनी स्टोरी शेयर करनी चाहिए, आइडिया शेयर करने चाहिए, प्रॉब्लम शेयर करनी चाहिए, सॉल्यूशंस शेयर करने चाहिए। बहुत से लोग सवाल पूछते हैं कि ये सब कहाँ से आएगा भाई इतना सारा। बिल्कुल सही सवाल है आपका। जब तक आप इस फील्ड में एक्टिव नहीं हो जाते, जिस फील्ड में भी हैं आप, तो उस फील्ड से रिलेटेड आपके पास स्टोरीज़, आइडियाज़, कहानी, सॉल्यूशंस नहीं होंगे। जब तक आप एक्टिव नहीं होंगे, नहीं होंगे आपके पास। आप जब एक्टिव हो जाते हैं और किसी काम को रेगुलरली करने लगते हैं तो उसमें आपको प्रॉब्लम्स भी बहुत आती हैं और आइडियाज़ भी बहुत आते हैं। यही प्रॉब्लम्स और यही आइडियाज़ आपकी कहानियाँ बनती हैं। इन्हीं कहानियों को आप सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं। कभी आप एक टेक्स्ट लिख देते हैं लंबा सा, कभी आप एक छोटी सी वीडियो रिकॉर्ड कर देते हैं, कभी आप एक पॉडकास्ट रिकॉर्ड कर देते हैं, राइट? यही सब करते हैं। बट होता कब है? जब आप सुपर एक्टिव होते हैं। सुपर एक्टिव कब होते हैं आप? जब आप सोचना बंद कर देते हैं। सोचना बंद कब कर देते हैं आप? जब आपके लक्ष्य निश्चित होते हैं, जब आपने निर्णय ले लिया होता है कि अब मुझे यही कार्य करना है, इसी क्षेत्र में मुझे लोगों की मदद करनी है, मैं अब इस क्षेत्र में कुछ नया करना चाहता हूँ, कुछ बढ़िया करना चाहता हूँ, कुछ उम्दा करना चाहता हूँ। जब आप ऐसा निर्णय ले लेते हैं, लक्ष्य बना लेते हैं, अपनी लाइफ को सॉर्टेड कर लेते हैं, आपकी लाइफ में खुद की में कोई कन्फ्यूजन नहीं रहती है, तब आप आगे बढ़ते हैं, तब आप एक्टिव हो जाते हैं, तब आप काम करना शुरू कर देते हैं। और जब आप काम करना शुरू कर देते हैं तो वाकई रियल लाइफ प्रॉब्लम्स आपको आने लगती हैं। ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये भी एक रियल लाइफ प्रॉब्लम है। किसी ने मुझसे पूछा कि स्टोरीज़ कहाँ से आएंगी इतनी सारी, और मैं इसी टॉपिक पर वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मैं एक डिजिटल कोच हूँ, मैं लोगों की मदद करता हूँ और लोग मुझसे सवाल पूछते हैं और उन सवालों के जवाब हेतु मैं वीडियोस क्रिएट कर देता हूँ। वो वीडियोस के ऊपर मैं कहानियाँ क्रिएट कर देता हूँ, उन कहानियों के ऊपर मैं पॉडकास्ट क्रिएट कर देता हूँ, उसके ऊपर सोशल मीडिया पर क्रिएटिव्स क्रिएट हो जाते हैं और मेरी सोशल मीडिया प्रेजेंस एकदम धांसू वाली रहती है। बोले तो सोशल मीडिया तांडव होता रहता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मैं दिखता रहता हूँ। हमारी कंपनी है जस्ट बाज़ार, जिसका पंच लाइन है जितना दिखेगा उतना बिकेगा। तो मैं जितना दिखता हूँ उतना ही बिकता हूँ। जी हाँ, मैं ही बिकता हूँ क्योंकि लोग मुझे ही खरीदते हैं, मेरे एक्सपीरियंस को खरीदते हैं, मेरी नॉलेज को खरीदते हैं, मेरे टाइम को खरीदते हैं। लोग मेरे कोर्सेज़ को नहीं खरीदते, वो सिर्फ मेरे कोर्सेज़ को इसलिए पे करते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि सुनील के साथ बैठने का मौका मिलेगा, सुनील से सीखने का मौका मिलेगा, सुनील का एक्सपीरियंस मिलेगा, सुनील की एक्सपर्टीज़ मिलेगी। तो मेरा क्या कहना है, अब मैं ऑफ द टॉपिक नहीं जाना चाहता हूँ, मैं सीधी सीधी बात करना चाहता हूँ कि अब आप सोचना बंद कर दीजिए। अगर आपने अपना निश क्लियर कर लिया है, आपने डिसाइड कर लिया है कि आपको यही काम करना है, तो करना शुरू कर दीजिए भाई। सोचना बंद कर दीजिए। करना शुरू करेंगे तो तमाम दुनिया की समस्याएं आएंगी और समस्याओं के समाधान भी आएंगे, और यही समस्याएं और यही समाधान आपकी कहानियां होंगे, और इन्हीं कहानियों को, इन्हीं समाधानों को आपको रोज शेयर करना है। कभी कभार आप अपने बचपन की कहानी भी शेयर कर सकते हैं, कभी आप कोई भी कहानी शेयर कर सकते हैं, बट उस कहानी का जो जो कंक्लूजन होगा, जो निष्कर्ष होगा, वो निष्कर्ष आपके बिजनेस को आगे बढ़ाने में होना चाहिए। जैसे कि मैं कई बार एक कहानी सुनाता रहता हूँ कि सन 2013 में मैंने दिसंबर के महीने में डिसीज़न लिया कि भैया मुझे अपनी जॉब छोड़नी है। मेरी जॉब बेहतरीन जॉब थी, फॉर्च्यून 500 कंपनी, फिडेलिटी इन्वेस्टमेंट्स में मैं बिजनेस एनालिस्ट की पोजीशन पर था उस समय। और आज भी लोग ड्रीम देखते हैं कि बिजनेस एनालिस्ट इतनी बड़ी कंपनी में होना it's a big big deal. अगर आपने सुना हो ऋषि सुनक जो कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं, वो भी किसी ज़माने में ऐसी ही किसी कंपनी में एनालिस्ट हुआ करते थे, राइट। तो मैं ऐसी ही पोजीशन पे था, तो हाँ आगे चल के प्रधानमंत्री बन सकता हूँ भाई, वो संभावना है। देखिए उसके बारे में मना बिल्कुल नहीं करूँगा मैं, राइट। और मुझे ऐसा लगता है कि मैं बुरा प्रधानमंत्री तो बनूंगा नहीं, यानी अच्छा ही बनूंगा। खैर टॉपिक पर बने रहते हैं। तो 2013 में मैंने निर्णय लिया कि मैं अपनी जॉब छोड़ रहा हूँ। क्यों छोड़ रहा हूँ, कारण क्या था? मेरे पिताजी सन 2010 में एक्सपायर हो गए, उनके साथ मैं समय नहीं बिता पाया। फिर मेरी माताजी अकेली हो गई। मैं अपनी मम्मी को अगर बैंगलोर ले जाऊँ अलीगढ़ दिल्ली से, तो वो यहाँ की जितनी भी फैमिली है उससे दूर अपने आप को फील करती थी, और मैं अपनी मम्मी से दूर नहीं रहना चाहता था। मैं नहीं चाहता था कि अपने पिताजी के साथ मैं समय नहीं बिता पाया, माँ के साथ भी ना बिता पाऊँ। तो वो निर्णय लिया। उसी दौरान मेरे फादर इन लॉ एक्सपायर हो गए। डबल झटका, वो मुझसे बिल्कुल सहन नहीं हुआ। दो झटके मुझसे सहन नहीं हुए। मतलब ऐसा नहीं है कि मैं पिताजी के झटका सहन कर रहा था और ससुर जी का नहीं कर पाया, ठीक है, दो झटके हो गए। यानी मेरी वाइफ भी अपनी अपने पापा के साथ समय नहीं बिता पा रही थी, नहीं बिता पाई क्योंकि हम दूर चले गए। तो वो डिसीजन लिया कि भैया अब हम जो भी करेंगे, जैसे भी करेंगे, अपने लोगों के पास रह के ही करेंगे। पैसा इतना इंपॉर्टेंट नहीं कि आप अपने माँ बाप से ही दूर चले जाओ। तो इस तरह की मैं स्टोरी शेयर करता हूँ, बिल्कुल रियल जेन्युइन स्टोरी है ये। बहुत बहुत लोगों की लाइफ में ये पेन होता है कि हम जॉब करने चले जाते हैं अपने घरों से दूर, Hyderabad, Gurgaon, Pune, Bangalore, Canada, Vancouver, London, Britain, Australia, South Korea, कहीं भी चले जाते हैं, और यहाँ हमारे माँ बाप अकेले बैठे रहते हैं, हमसे व्हाट्सएप वीडियो कॉल कर रहे होते हैं। वो कभी हमसे ये नहीं कहते कि बेटा हमारा तुम्हारे बिना मन नहीं लग रहा है, कभी नहीं कहते, वो कहेंगे भी नहीं, क्योंकि वो आपका भविष्य अच्छा करना चाहते हैं।
माय डियर फ्रेंड, आपको भी तो सोचना चाहिए ना कि वो उन्होंने हमें पाल पोस कर किस लिए बड़ा किया कि हम पैसे कमाने उनसे दूर चले जाएं। भाई हर माँ बाप की और हर बच्चे की इच्छा होती है कि वो साथ समय बिताएं। जब आप बच्चे थे तो आपको जब हॉस्टल भेजा जाता था तो आपका मन करता था अपने माँ बाप से दूर जाने का? नहीं करता था। आप चाहते थे कि माँ बाप की गोदी में खेलते रहें। ऐसे ही अब माँ बाप का मन करता है कि अपने बच्चों के साथ समय बिताएं। तो इस बात को समझिए, कोशिश कीजिए कि अपने माँ बाप के पास रहकर ही कुछ ऐसा काम किया जाए जिससे पैसे भी आते रहें और आप अपने माँ बाप के साथ भी रहो। Thank you very much. तो इस तरह की स्टोरी मैं सुनाता हूँ और ये स्टोरीज तब आती हैं जब आप रियल में सुपर एक्टिव होते हो। कमेंट करके जरूर बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी, मेरी स्टोरी कैसी लगी, आइडियाज़ कैसे लगे। Thank you very much. मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।